Hello friends, welcome to my YouTube channel jobs in mining. इस चैनल में हम आपको नए नए MINING JOBS, नए नए MINING इन्फॉर्मेशन के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ नए MINING इन्फॉर्मेशन जो आई है Steel Authority of India Limited SAIL से। दोस्तों सेल दोस्तों एक महारत्ना पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनी है। इसमें Management Trainee (Technical) के लिए अंडर स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के लिए VACANCY आई थी, जिसकी पोस्ट जो है 92 थे। इसके लिए दोस्तों ऑनलाइन CBT टेस्ट हो गई थी और उसका जो है रिजल्ट जो है आ गई है, वो जो है आप देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो सेल में Management Trainee (Technical) के लिए जो VACANCY आई थी, इसके इसका जो है कैंडिडेट का shortlisted candidate list, list आई है, देखते हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही MINING इन्फॉर्मेशन, MINING JOBS की इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा। चैनल को जो है दोस्तों बेल आइकन दबा दें, जिससे जो है आपको वीडियो कोई भी पोस्ट होने पे आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ ये शेयर कर दीजिए। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेल से के बारे में थोड़ी सी जान लेते हैं, सेल के बारे में और सेल की VACANCY के बारे में। तो दोस्तों इसमें जो VACANCY आई है MINING इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए आई है, केमिकल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए आई है, सिविल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए आई है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए आई, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए आई है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए आई है और मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए आई है VACANCY। इसमें दोस्तों इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर था PEC recruitment C ninety six M T T आठ दिसंबर दो हज़ार तेईस का था। Special recruitment drive for S C S T O B C non creamy layer for filling up 92 backlog position of management trainee (Technical) in SAIL. तो ये था दोस्तों स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के लिए था। इसमें से दोस्तों जो VACANCY आई थी टोटल 92 पोस्ट आई है, जिसमें से केमिकल के लिए 3 पोस्ट आई थी, सिविल के लिए 3 पोस्ट आई थी, इलेक्ट्रिकल के लिए 26 पोस्ट आई थी, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए 7 VACANCY है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए 34 VACANCY है और मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग के लिए 5 VACANCY है, MINING इंजीनियरिंग के लिए टोटल 14 VACANCY है। टोटल 92 जो है VACANCY है। कैटेगरी वाइज जो है दोस्तों स्क्रीन पर आप दिखा हुआ है वो आप देख सकते हैं। जो दोस्तों इसका 11 दिसंबर 2023 से जो है इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू हुआ था और क्लोजिंग डेट जो है 31 दिसंबर 2023 को था। इसके लिए दोस्तों ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया था। साथ ही साथ जो है ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है ये 13 फरवरी 2024 को हुई थी। तो दोस्तों जो ऑनलाइन CBT में जो है क्वालिफाई हुए हैं उसके लिए दोस्तों जीडी ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू, इंटरव्यू जो है ये जो है के लिए SHORTLIST किया गया है। ये वन इस टू थ्री के कैटेगरी में रेशियो में जो है किया गया है। तो दोस्तों ये जो है आपका फाइनल जो लिस्ट है ये आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन, CBT मोड, जीडी और इंटरव्यू जो है इसका वेटेज जो है 75, 10, 15 के रेशियो में जो है ये निकाला जाएगा और फाइन उसके बाद जो है फाइनल लिस्ट निकाला जाएगा।
फाइनल लिस्ट दोस्तों, अगर आपका सेम कट ऑफ अगर किसी दो स्टूडेंट का आ जाएगा तो वो जो हाईएस्ट मार्क्स जो है ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जो है उसके आधार पे किया जाएगा। और अगर दोस्तों अगर ऑनलाइन एग्जामिनेशन में भी टाई रहता है तो जो highest marks in eligibility qualification BE BTech में है उसको सिलेक्ट किया जाएगा। तो दोस्तों जो ये जो लिस्ट आई है इसमें केमिकल इंजीनियरिंग के लिए टोटल जो है नाइन लिस्ट आई है, सिविल इंजीनियरिंग के लिए टोटल नाइन लिस्ट आई है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए टोटल छब्बीस पोस्ट है जिसमें से लिस्ट जो है ये सेवेंटी एट की है, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए सात VACANCY है जिसमें से इक्कीस CANDIDATE का लिस्ट है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए थर्टी फोर VACANCY है जिसके लिए एक सौ तीन VACANCY का एक सौ तीन स्टूडेंट का लिस्ट है, मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग के लिए पाँच VACANCY है जिसमें से पंद्रह CANDIDATE का लिस्ट है, MINING इंजीनियरिंग के लिए टोटल फोर्टीन VACANCY है जिसमें से टोटल फोर्टी फोर CANDIDATE का लिस्ट है। तो दोस्तों टोटल two seventy nine vacancy candidate का इसमें लिस्ट दिया हुआ है दोस्तों। अब दोस्तों देखते हैं ये जो है आप पीडीएफ जो है दी गई है सेल के तरफ से जारी की गई है, ये जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउन में यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या दिया हुआ है एक बार देखते हैं। Steel Authority of India Limited special recruitment drive for 92 post of MT Tech SAIL. Basic online computer based test CBT conducted on 13 February 2024 with reference to advertisement number P E R R E C C ninety six M T T आठ दिसंबर 2022 for the special recruitment drive for 92 post of M T Tech in SAIL. The following candidate have provisionally shortlisted for group discussion and interview. तो दोस्तों ये जो 8 दिसंबर 2023 को जो एडवर्टाइजमेंट निकली थी इसमें जो 92 पोस्ट का एमटी Technical के लिए, इसके लिए दोस्तों CBT टेस्ट में जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं उसका जो है लिस्ट दिया गया है और जो है ये क्वालिफाई कर गए हैं ग्रुप डिस्कशन और इंटरव्यू के लिए। तो दोस्तों इसमें application number, name of candidate और इंजीनियरिंग डिसिप्लिन दिया हुआ है, ये जो है आप देख सकते हैं। इस पीडीएफ को दोस्तों, दोस्तों आप जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। तो मैं जस्ट एक बार स्क्रीन जो है दिखा दे रहा हूँ आपको। मैकेनिकल के बाद दोस्तों मेटलर्जी डिपार्टमेंट आ गई, इसके बाद mining department, total seven page है दोस्तों। तो ये इसमें दोस्तों दिखा गया है कि सेल ग्रुप डिस्कशन और इंटरव्यू जो है ये टेंटेटिवली जो है थर्ड या फोर्थ वीक ऑफ अप्रैल जो है ये किया जाएगा। बाकी जो है The above candidate who have provisionally selected for appearing in GD and interview exercise shall inform through their registered email ID and phone number about the date on which interview call letter can be downloaded by using the registered user ID and password and login by SAIL Career. तो दोस्तों जो है आपको ईमेल आईडी और फ़ोन पे जो है इसका इंफॉर्मेशन दिया जाएगा और कॉल लेटर जो है ये आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं सेल के वेबसाइट से। तो ये था दोस्तों आज जो है sail MT के लिए जो लिस्ट आई थी, इसके बारे में आप देख देख सकते हैं। तो दोस्तों अगले वीडियो में नए MINING इन्फॉर्मेशन, नए MINING जॉब्स लेके आएंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।